Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे WordPress में टैब्स को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि ये क्रोम में होता है, ये सब टैब्स होते हैं, उस पर अलग अलग इन्फॉर्मेशन होती है, हम सर्च कर सकते हैं। वैसे ही WordPress में टैब्स क्रिएट करना, बेसिकली टैब्स का यूज़ हम ऐसे कर सकते हैं जैसे कि जैसे कि हम एक सेक्शन में about me, reviews, pricing, discount, अलग अलग टैब्स में मैं अलग अलग इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ और इसमें आप जो भी चाहें वो क्रिएट कर सकते हैं Spectra की हेल्प से। जो मैं ये टैब क्रिएट करूँगा वो मैं Spectra की हेल्प से करूँगा और मैं Spectra प्रीमियम का यूज़ करने वाला हूँ। बड़ी बड़ी वेबसाइट्स में आपने देखा होगा कि वो लोग टैब्स यूज़ करते हैं अच्छे से अपने कंटेंट को शो करने के लिए। तो आप भी इस तरीके से अपने कंटेंट को शो कर सकते हैं। जैसे कि इसमें मैंने अबाउट मी में यहाँ पे कुछ आप अपने लिए लिख सकते हैं, उसके बाद नीचे यहाँ पे आप अपने इंस्टाग्राम को लिंक कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे पोस्ट लगा सकते हैं। नीचे यहाँ पे आप बटन दे सकते हैं। दोस्तों अगर पिछली वीडियो आपने नहीं देखी हो तो मैंने अभी पिछली वीडियो बनाई है कि कैसे आप अपनी WordPress की वेबसाइट में इंस्टाग्राम फीड को इनेबल कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप वो वीडियो ज़रूर चेकआउट करिएगा। Then इसके बाद मैंने एक और ऑप्शन बना रखा है यहाँ पे टैब्स का। सेम यहाँ पे मैंने इसको about me, reviews and then pricing and then discount, वही चार टैब्स रखे हैं। आप चाहें तो आप इसको बढ़ा भी सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ये सब मैंने अपने अकॉर्डिंग बनाया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। Then यहाँ पे मैंने बटन भी लगाया है। बटन थोड़ा बटन में थोड़ा गैप कम है जो कि मैं बढ़ा दूंगा। Then ऊपर मैं रिव्यूज़ में आ जाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे रिव्यूज़, इसको भी आप एडिट करके अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। Then उसके बाद प्राइसिंग में आ जाते हैं। बेसिकली आप इसको अपने अकॉर्डिंग जैसा आप चाहते हैं वैसा आप बना सकते हैं। तो मैं आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि आप कैसे WordPress के पोस्ट में टैब्स को क्रिएट कर सकते हैं। एंड मैं ऐसे ही WordPress से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूँ जो आपको हेल्प करेगी अपनी वेबसाइट को और अच्छे से क्रिएट करने में। अगर मुझे टैब्स को क्रिएट करना है तो सिंपली मैं आ जाता हूँ ऐड न्यू पोस्ट में, या फिर मैं एक ऐड न्यू पेज कर लेता हूँ। यहाँ पर हम एक नया पेज क्रिएट करेंगे एंड उस पेज में मैं आपको टैब्स क्रिएट करना बताऊंगा Spectra प्रो की हेल्प से। Spectra, मैं इस वेबसाइट पर Spectra प्रीमियम यूज़ कर रहा हूँ एंड एंड मैंने कुछ वीडियो Spectra प्रीमियम के ऊपर पहले से ही बना रखी है, जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं। सिंपली मैं इसको नेम दे देता हूँ टैब्स, then उसके बाद नीचे आता हूँ तो सिंपली आपको यहाँ पर स्लैश टाइप करना है। Then यहाँ पे हम टैब्स टाइप करेंगे। सिंपली मैं टैब्स टाइप कर देता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टैब्स का एक आइकन बन के आ गया है। इसको मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सिंपली आप देख सकते हैं tab one, tab two, tab three. तो यहाँ पर तीन टाइप के टैब्स हैं जिसको आप यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। सिंपली मैं इसको यहाँ पे पहले एडिट कर देता हूँ।
या फिर पहले मैं आपको यहाँ पे पहले सेटिंग्स बता देता हूँ। सेटिंग्स यहाँ पे स्टाइल में आप हॉरिजॉन्टल स्टाइल, हॉरिजॉन्टल स्टाइल तो यहाँ पे काफ़ी सारी सेटिंग्स दे रखी है। यहाँ पे vertical style, six style, nine, vertical मतलब ये जो आपका टैब्स वाला कंटेंट है वो इधर आ जाएगा एंड then यहाँ पे आपका कंटेंट होगा जो आप वहाँ पे रखना चाहेंगे। Then vertical type six, step seven, horizontal. पहले आपको मैं बता देता हूँ कि आप कैसे वर्टिकल स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं। सिंपली वर्टिकल में आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप प्रीसेट में देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दे रखा है। तो यहाँ पे आपको चार प्रीसेट दे रखे हैं कि कैसा आप अपना टैब क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ये सेट कर लेता हूँ, ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। देन उसके बाद हम यहाँ टैब वन में आ जाते हैं। यहाँ पर हम इसको एडिट करते हैं। सिंपली आप यहाँ पे जो भी रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। मैं यहाँ पर अबाउट अस कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे जैसे कि अपने बारे में लिखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे इसको और कॉपी कर देता हूँ। आप जो भी कंटेंट यहाँ पे लिखना चाहते हैं वो आप लिख सकते हैं। मैं ऐसे ही कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। देन उसके बाद मान लीजिए आप यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल को लिंक करना चाहते हैं तो सिंपली आप यहाँ पे स्लैश दबाएंगे और देन यहाँ पे इंस्टाग्राम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इंस्टाग्राम फीड का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप, आपको पहले इसको इनेबल करना पड़ेगा, जो कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया है, आप उसको देख करके इंस्टाग्राम फीड अपने वेबसाइट में इनेबल कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पर यहाँ पे हम अपनी इंस्टाग्राम प्रोफाइल सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी फ़ोटोज़ आ गई, काफ़ी सारी मेरी फ़ोटोज़ आ गई। आप इसको भी एडिट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैं यहाँ पे पंद्रह पोस्ट की जगह मैं यहाँ पे नौ पोस्ट कर देता हूँ, तो यहाँ पे नौ पोस्ट हो गई है। देन यहाँ पे आप जो भी करना चाहें कर सकते हैं। ये हो गया हमारा एक टैब। देन उसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं, इसको हम सिंपली रिव्यूज़ लिख देते हैं, रिव्यूज़। देन यहाँ पे हम रिव्यूज़ पे क्लिक करेंगे तो हमारे रिव्यूज़ वाला टैब ओपन हो जाएगा। तो सेम हम जो भी करना है आपको एडिट करना है एडिट कर सकते हैं। एंड देन यहाँ पे एक रिव्यूज़ का भी फीचर है Spectra प्रो में, Spectra में, Spectra प्रो में नहीं, Spectra में। एंड देन यहाँ पे रिव्यूज़ आप कर लीजिए। तो अगर यहाँ पे रिव्यूज़ आप शो कराना चाहते हैं, यहाँ पे जैसे कि आप इसके कंटेंट के नीचे आप अपने किसी प्रोडक्ट का या फिर किसी पेज का रिव्यू शो कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रिव्यू भी शो करा सकते हैं, या फिर अगर आप टेस्टिमोनियल यहाँ पे शो कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स भी शो करा सकते हैं, जो कि आप एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे कंपनी नेम वगैरह वगैरह यहाँ पे सारी सेटिंग्स दे रखी है, आप अच्छे से देख लीजिएगा। एंड जो भी आपको यहाँ पे रखना है वो आप रख सकते हैं। मैं बेसिकली आपको एक लेआउट बता दे रहा हूँ कि आप क्या-क्या कैसे कैसे कर सकते हैं। एंड देन यहाँ पे टैब थ्री में आ जाते हैं। टैब थ्री में जैसे कि आपको प्राइसिंग रखना है, आपने किसी प्रोडक्ट को के बारे में लिख दिया, रिव्यूज़ लिख दिए, एंड देन प्राइसिंग पे आ जाते हैं।
तो यहाँ पे आप उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की प्राइसिंग भी आप रख सकते हैं। प्राइस लिस्ट या प्राइस टेबल करके आप स्लैश करके प्राइस लिस्ट भी यहाँ पे पूरा बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने बनाया है, सिंपली आपको अब यहाँ पे कोई भी इमेज सेलेक्ट कर लीजिए, आप उसके बारे में लिख दीजिए, तो अब यहाँ पे सारी चीज़ें कर सकते हैं Spectra tabs के अकॉर्डिंग। मैं सिंपली ऐसे ही कुछ भी आ, कर देता हूँ। एंड यहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बता दीजिएगा जो भी आप बताना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे एस्टर थीम के बारे में बताया है, जैसे कि मैंने यहाँ पे यहाँ पे कैडेंस लिख देता हूँ वगैरह वगैरह, जैसे ऐसे ही आप कर सकते हैं, आप इसको एडिट कर सकते हैं। Then उसके बाद एक और टैब अगर आप शो करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे न्यू टैब में आप यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे डिस्काउंट मैं कर देता हूँ, यहाँ पे आप डिस्काउंट देना चाहते हैं तो ऐसे ही यहाँ पे आप डिस्काउंट भी दे सकते हैं। यहाँ पे एक प्राइसिंग टेबल या फिर डिस्काउंट टेबल का भी फीचर आता है, या फिर आप यहाँ पे काउंटडाउन भी शो करा सकते हैं आप। तो जो भी आप यहाँ पे रखना चाहते हैं रख सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे काउंटडाउन शो करा दिया है, जो मैंने डेमो में आपको दिखाया था, यहाँ पे मैंने डिस्काउंट में यहाँ पे डिस्काउंट दे रखा था। आप ये भी कर सकते हैं, आप काउंटडाउन भी शो करा सकते हैं, जो भी आप कराना चाहते हैं करा सकते हैं, या फिर आप दोनों चीज़ें रखना चाहते हैं तो आप वो भी रख सकते हैं। Then इसको हम एडिट करते हैं, इसको पूरा सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे स्टाइल्स में आ जाते हैं। स्टाइल्स में आने के बाद यहाँ पे बॉडी बॉडी का कलर चेंज कर सकते हैं आप, पैडिंग वगैरह सब चेंज कर सकते हैं। मैं लेआउट में आ जाता हूँ, अबाउट अस में। अगर यहाँ पे आप आइकन लगाना चाहते हैं तो आप आइकन भी लगा सकते हैं, इनेबल आइकन करके। यहाँ पे आप आइकन शो करा दीजिए, जो भी आप आइकन शो कराना चाहते हैं। जैसे कि मैं कोई भी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ये आइकन सारे हमारे टैब्स में आ गया है। Then उसके बाद हम स्टाइल्स में आते हैं। स्टाइल्स में यहाँ पे टेक्स्ट कलर चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चेंज चेंज कर सकते हैं। आप इसका जो भी बैकग्राउंड रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पे ये सेलेक्ट कर लिया। Then उसके बाद यहाँ पे आप टाइपो टाइपोग्राफी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मार्जिन है, पैडिंग है। सिंपली आप यहाँ पर आइकन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। Then उसके बाद नीचे बॉडी आ जाते हैं। बॉडी में आप बॉडी मतलब इस इस एरिया का आप बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा और डार्क कर देता हूँ।
देन यहाँ पे आप इसको, इसके पैडिंग भी चेंज कर सकते हैं, मार्जिन लगा सकते हैं। एंड यहाँ पर आप बॉर्डर रेडियस भी, बॉर्डर विथ, बॉर्डर रेडियस वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप, तो इस तरीके से आप Spectra प्रीमियम की हेल्प से एक बढ़िया टेबल, तो इस तरीके से आप Spectra प्रीमियम की हेल्प से टैब्स क्रिएट कर सकते हैं आपकी WordPress वेबसाइट में, जो कि आप, जो कि आप किसी भी जगह दिखा सकते हैं। सिंपली हम इसको यहाँ पर प्रीव्यू करते हैं, प्रीव्यू करके देखते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे टैब्स का एक ऑप्शन बन के आया गया है, जो कि मुझे काफ़ी काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल है, देन यहाँ पे जो कंटेंट मैंने लिखा था वो है, ये अबाउट इसका सेक्शन है। देन यहाँ पे रिव्यूज़ भी आ जाते हैं, रिव्यूज़ में जो भी मैंने यहाँ पे लिखा था वो है। देन यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स है, देन यहाँ पे प्राइसिंग में आ जाते हैं, प्राइसिंग में आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी प्राइसिंग भी आप चेंज कर सकते हैं सेटिंग्स में जा कर के। देन यहाँ पर आप जो भी प्रोडक्ट और ऐड करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। तो एक ये टैब हो गया। देन यहाँ पे आ जाते हैं हम डिस्काउंट में, तो यहाँ पे डिस्काउंट का भी टैब है, जो मैंने यहाँ पे काउंटडाउन लगाया था वो भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे जैसा कि मैंने यहाँ पे डिस्काउंट टेबल लगा रखा है, यहाँ पे बटन है get twenty percent discount through our link, आप ये भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आप Spectra की हेल्प से अपनी वेबसाइट में टैब्स क्रिएट कर सकते हैं। और ये चीज़ आप Spectra free plugin से भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे प्रीमियम यूज़ कर रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है कि मैं, तो ऐसा नहीं है कि ये प्रीमियम की हेल्प से हो पाएगा, आप Spectra फ्री की भी हेल्प से ये कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा मेरा टैब क्रिएट हो गया है। देन इसको आप, एक और ऑप्शन है जो कि मैंने पहले ही बना रखा है, आप ऐसे भी क्रिएट कर सकते हैं। सिर्फ आपको क्या करना है, आपको प्रीसेट चेंज करना होगा। देन सारी चीज़ें आप यहाँ पे सेटिंग से चेंज कर सकते हैं Spectra की हेल्प से। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड वीडियो को जितना हो सके शेयर करिएगा। एंड नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Spectra के अदर फीचर्स के बारे में। एंड अगर आप किसी, अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप वो भी मुझे कमेंट्स बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं, मैं पक्का उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thanks for watching.